हम येशु के जन्म की कहाने को सुने और देखें इससे पहले आईए सुनते हैं एक मधुर गीत हम येशु के जन्म काराद लुप सुनते हैं तर चबंधे जेकाणने grand filledman कि शजब में दो एंगे पोंगे जेर्या झायने प्रॉशने जेन देदर्ड इल्गे कि खेंगे जेर्याजे चैंने। झाल झाल कर दो ए मुड़ाँ देघन शेन एनलियुंस पुझाच एनला शेघन फिडिय देन कर दो ए के दो एनल थिश दो एनल आप सबस्टे इनल छो खंडीड़ देघन ल coward क्षब एनल skills यूसुफ नाम के एक धर्मी व्यक्ति के साथ मर्यम की मंगनी हो चुकी थी जब उसने सुना कि मर्यम गर्भवती है तो वह जानता था कि वह उसका बच्चा नहीं है परन्तु वह मर्यम को बदनाम नहीं करना चाहता था इसलिए उसने उस पर कृपा करने की मनसा से उसे चुपचाप तलाक देने की सोची परन्तु इससे पहले कि वह ऐसा करता एक स्वर्गदूत ने उसको स्वप्ण में आकर उससे बात की उस स्वर्गदूत ने कहा हे यूसुफ, मर्यम को अपनी पत्नी के रूप में स्वीकार करने से मत डर उसके भीतर जो बच्चा है वह पवित्र आत्मा की ओर से है वह एक पुत्र को जन्म देगी उसका नाम येशु रखना, जिसका अर्थ है यहोवा बचाता है क्योंकि वह लोगों को उनके पापूं से बचाएगा अतह यूसुफ ने मर्यम से विवाह किया और उसे अपनी पत्नी के रूप में घर ले आया परन्तु उसके बच्चे को जन्म देने तक वह उसके साथ नहीं सोया जब मर्यम के जन्म देने का समय निकट था तो उसने और यूसुफ ने बैतलहम जाने की एक लंबी यात्रा की उनको वहाँ जाना ही था क्योंकि रोमी अधिकारी इसराइल में रहने वाले सभी लोगों की गिनती करना चाहते थे वे चाहते थे कि सभी लोग वहाँ जाएं जहां उनके पूरवज रहते थे राजा दाउत का जन्म बैतलहम में हुआ था और वह मरियम और यूसुफ दोनों का पूरवज था मरियम और यूसुफ बैतलहम गए परंतु वहाँ जानवरों को रखने वाले स्थान के अलावा उनके ठहरने के लिए कोई स्थान नहीं मिला वही स्थान था जहां मरियम ने अपने बच्चे को जन्म दिया उसने उसे चर्नी में लिटाया क्योंकि वहाँ उसके लिए कोई बिस्तर नहीं था उन्होंने उसका नाम यीशु रखा उस रात वहाँ पासी के खेत में कुछ चरवाहे अपने भेडों के जुंड की रखवाली कर रहे थे अचानक से एक चमकदार स्वर्गदूत उन पर प्रकट हुआ और वे डर गए उस स्वर्गदूत ने कहा मत डरो क्योंकि मेरे पास तुम्हारे लिए शुब संदेश है बैतलहम में मसीह प्रभू का जन्म हुआ है चा कर उस बालक की देखो और तुम उसे कपड़े में लिप्टा हुआ और चरणी में लेटा हुआ पाओगे अचानक से आकाश स्वर्गदूतों से भर गया वे परमेश्वर की स्थुति कर रहे थे उन्होंने कहा सारी महिमा स्वर्ग में विराजमान परमेश्वर को मिले पृत्वी पर उन लोगों में शान्ती हो जिनकी बहद चिंता करता है तब स्वर्गदूत चले गए वे चरवाहे भी अपनी भेडों को छोड़कर बालक को देखने गए शीग्र ही वे उस स्थान पर पहुँचे जहां येशु था और उन्होंने उसे चरनी में लेटा हुआ पाया जैसा कि उस स्वर्गदूत ने कहा था वे बहुत उत्साहित थे तब वे चरवाहे वापिस वहां लोट गए जहां उनकी भेडें थी उन्होंने जो कुछ भी सुना और देखा उस सब के लिए वे परमेश्वर की स्तुति कर रहे थे पूर्व में दूर एक देश में कुछ पुरुष थे उन्होंने सितारों का अध्यन किया था और वे बहुत बुद्धिमान थे उन्होंने एक असामान्य सितारे को आकाश में देखा उन्होंने कहा कि इसकार्थ है कि यहूदियों के एक नए राजा का जन्म हुआ है इसलिए उन्होंने उस बालक को देखने के लिए अपने देश से यात्रा करने का निर्णय किया एक लंबी यात्रा के बाद वे बैतल हम आए और उस घर को पाया जहां यीशु और उसके माता पिता ठहरे हुए थे जब इन पुरुशोंने यीशु को अपनी मा के साथ देखा तो उन्होंने घुटने टेक कर उसकी आराधना की उन्होंने यीशु को कीमती उपहार दिये फिर वे घर वापिस लोट गए यह कहानी हमें बाइबल के मत्ती रचित सुसमाचार अध्याए एक और लूका रचित सुसमाचार अध्याए दो से ली गई है आप सभी सुनने वाले को प्रभु परमिश्वर की अनंत आशीश निरंतर बनी रहे धन्यवाद